Hi guys, this is Vineet here, welcome to my channel. So इस वीडियो में मैं Quants का mains preparation strategy लेके आ रहा हूँ 2023 bank exams के लिए। इससे पहले भी मैंने काफ़ी स्ट्रैटेजी वीडियोस लाए हैं, आप वो मेरे स्ट्रैटेजी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। सो, ये मेरे बारे में, मैंने इतने एग्जाम्स निकाले हैं। सो, इस वीडियो में आपको मैं कुछ कुछ बताऊँगा, आप ध्यान से सुनना। स्ट्रैटेजी बिगनर्स, इंटरमीडिएट एक्सपीरियंस या रिपीटर्स जिनने एग्जाम ऑलरेडी दे दिया है उनको आइडिया होगा मेंस कैसा होता है। सो, पहले मैं डिस्ट्रीब्यूशन आपको बता देता हूँ, उसके बाद मैं कुछ क्वेश्चंस आपको बताऊंगा, जैसे ये क्वेश्चंस है, ठीक है, और फिर सोर्सेज। सो, पहले मैं डिस्ट्रीब्यूशन बताता हूँ, क्वेश्चंस कैसे आते हैं, कौन से आते हैं, ये आपको बता देता हूँ। सो, अगर आप देखोगे तो जो बल्क पार्ट होता है, टोटल 35 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। ये 35 में 20 टू 25 क्वेश्चंस टीआई और केसलेट के आते हैं। केसलेट में अभी फिलर्स हो सकते हैं, या आपको केसलेट में या तो आपको ऐसे दे देंगे, या तो केसलेट में पूरा वर्ड प्रॉब्लम टाइप होगा, बहुत बड़ा केसलेट होगा, या आपको 1 2 3 ऐसे करके कुछ कुछ डेटा दिया होगा, वो आपको केसलेट में फिल करके देखना पड़ेगा सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं। <clears throat> तो एक तो वो टाइप का हुआ। बट डीआई जो आता है, तो डीआई में एक ना एक डीआई तो अरिथमेटिक पे होता ही है, एक से दो डीआई तो अरिथमेटिक पे होता है। बाकी जो होते हैं वो लॉजिकल ही होते हैं। Logical in the sense pie chart दे देंगे या टेबल दे देंगे और उसके साथ नोट करके देते हैं, नोट करके ऐसे लिखा रहता है उस डीआई में और डेटा दिया रहता है, तो आपको वो यूज़ करके सब निकालना है और फिर क्वेश्चन जो लेंथी होते हैं वो, तो ये टाइम टेकिंग तो होता ही है। और मिसलेनियस में देखिए क्या क्या आता है, मैं बताता हूँ। तो ये अराउंड 20 क्वेश्चन तो मिनिमम रहता है, 20, ठीक है, 35 में मिनिमम 20 डीआई होता है। बट देखो स्कोर सबको आपने देखा होगा इस बार IBPS PO mains में, SBI PO mains, SBI clerk में जितने भी मैथ्स के हुए इतना लोग नहीं कर पाते हैं, तो आपको सिलेक्ट अच्छे से करना है, जो मेन आपको मार्क्स दिलवाएगा और सिलेक्शन दिलवाएगा वो सिलेक्शन ही है क्वेश्चंस का, ठीक है। आप कौन सा क्वेश्चन सिलेक्ट कर रहे हो और कर ले रहे हो, वही डिपेंड, वही आपको in the end final result दिलवाएगा। So final selection, ठीक है। तो मिसलेनियस में नंबर सीरीज आता है, ये हमेशा ही देखा जा रहा है कि हमेशा ही आ रहा है, और खासकर रॉन्ग टर्म वाले आते हैं, मिसिंग टर्म वाले भी आते हैं बट रॉन्ग टर्म वाले ज़्यादा आते हैं। मैं आपको एक क्वेश्चन भी दिखाऊंगा आगे कैसा है। फिर क्वाड्रेटिक आता है, नॉर्मल क्वाड्रेटिक तो नहीं होता, बेसिकली आपको कुछ कुछ इक्वेशंस दिए रहेंगे, बोलेंगे उसका रूट और ये सब के बारे में बात होगा। IBPS PO mains में भी आया था ये, और मैंने किया था ये क्वेश्चंस।
और ये आपको भी करना है। ये जो मिसलिनियस पार्ट है, मैं बोलूँगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आपको आपका सेक्शनल कट ऑफ भी क्लियर करवाएगा और आपको लोगों से आगे भी करवा देगा। तो ये आपको कैसे भी अच्छे से प्रैक्टिस करना है, क्योंकि ये डुएबल होते हैं। क्योंकि डीआई में अब पता नहीं आप स्टार्ट कर दोगे, अगर आपको नहीं अंडरस्टैंडिंग है तो आप कर पाओगे कि नहीं, वो डाउटफुल ही है। तो एक नंबर सिस्टम के क्वेश्चन होते हैं, तो नंबर सिस्टम में बेसिकली ऐसे क्वेश्चंस जैसे कि समझिए twenty nine, two ninety seven raise to two twenty eight क्या होगा, ठीक है। तो इसमें क्या होगा बेसिकली, इसमें आपको यूनिट डिजिट का एक पूछा रहेगा। ये बहुत बार रिपीट हो रहा है, ठीक है, ये चीज़ जो मैं बता रहा हूँ, आप देखोगे मॉक्स में भी दिया रहता है। तो यूनिट डिजिट कैसे पता चलेगा आपको इसका, तो साइक्लिसिटी का कॉन्सेप्ट है, काफ़ी ईजी है ये। ये आपको प्रैक्टिस से समझ में आ जाएगा क्या है साइक्लिसिटी, क्या होता है सबके। बेसिकली जैसे अभी अगर मैं नाइन का बोलूँ, नाइन का अगर मैं बोलूँ तो nine raise to one nine होता है। अगर नाइन रेस टू टू करूँगा तो यूनिट डिजिट जो है वो वन आएगा, ठीक है, ये यूनिट डिजिट की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो वन आएगा, तो अभी आप अगर क्यूब करोगे तो वापस से नाइन आ जाएगा। तो दो जो अलग अलग आए वही साइक्लिसिटी बोला जाता है। तो नाइन का साइक्लिसिटी टू है, ठीक है। तो वैसे ढूंढा जाता है, मैं आपको एक बताऊंगा एक क्वेश्चन करके बाद में। तो ये आपको स्ट्रॉन्ग करना है मिसलेनियस, ये जो भी दो से पाँच तीन चार जितने भी क्वेश्चन है ये कर देना है, ठीक है, क्योंकि ये आपको सेक्शनल कट ऑफ भी क्लियर करवा देगा अगर पेपर हार्ड आया है तो, ठीक है। अदरवाइज तो आप डीआई तो कर ही लोगे, अगर थोड़ा भी नॉर्मल पेपर मेंस के मेंस जैसा है तो। अगर लेवल बहुत ऊपर आ गया तो इस साल जैसे IBPS PO mains में हुआ तो आप जानते ही होंगे कि क्या हुआ इस बार। उसके बाद देखिए वर्ड प्रॉब्लम्स होते हैं, मतलब प्योर अरिथमेटिक, ठीक है, उसका डेटा सफिशेंसी होता है। तो ये डुएबल होता है, ये आप कर सकते हो। इसमें भी बेसिकली अरिथमेटिक ही होता है, बट ये किया जा सकता है कि ये स्टेटमेंट सफिशिएंट है, ये स्टेटमेंट सफिशिएंट है, या दोनों साथ में सफिशिएंट है, वैसे टाइप के क्वेश्चन होते हैं। इसमें भी होता तो अरिथमेटिक ही है मोस्टली, बट बहुत बड़ा बड़ा नहीं आता है। टाइम टेकिंग है क्योंकि दो तीन स्टेटमेंट्स होते हैं, बट बहुत ऐसा बड़ा भी नहीं आता है, तो ये कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी मैंने किया था एक क्वेश्चन ऐसा IBPS PO mains में। फिर क्वांटिटी वन क्वांटिटी टू कभी आते हैं कभी नहीं आते, बट ये भी रहता है ज़्यादातर मॉक्स में भी आप देखोगे तो आपको ये भी आना चाहिए। तो आप ये भी अटैम्प्ट ये भी अटैम्प्ट कर सकते हो अगर अरिथमेटिक का अच्छा थोड़ा अंडरस्टैंडिंग है तो। बाकी ये मिसलिनियस पे ध्यान देना बहुत अच्छे से, ठीक है। फिर फिलर्स वाले जो मैंने केसलेट के बताए वैसे फिलर्स आते हैं, या नॉर्मल फिलर क्वेश्चन आ जाएंगे किसी भी टाइम एंड वर्क पे या किसी पे भी स्पीड टाइम डिस्टेंस पे आ सकता है, बट ईजी होता है ये, क्योंकि इन दी एंड आपको वही सब सब्सटीट्यूट करके देखना है, आपको बस फॉर्मूला और वो सब सही से आना चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो आप ये कर सकते हो। तो ये एक होता है। तो बेसिकली ये ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन रहता है। तो डीआई सबसे ज़्यादा आता है। आप सब I hope इससे आपको समझ में आएगा कि क्या कितना करना है, ठीक है। बट एग्जाम में हमेशा आपका ऑर्डर कैसा होना चाहिए, मिसलेनियस क्वेश्चंस ढूंढना चाहिए पहले आपको, नंबर सीरीज़ ये, ये वाले टाइप के, अगर आपको आ गया तो आप कर दो। फिर सेकंड में आप डेटा सफिशिएंसी है ये छोटे वाले टाइप के ढूंढो। थर्ड में फिर डीआई ढूंढो, ईजी वाले, थोड़े ईजी वाले, एक ईजी डीआई रहता ही है। जैसे IBPS PO mains में एक, अ, क्रिकेट का था जो कि पाई चार्ट में था आई थिंक, ठीक है। एक स्पीड टाइम डिस्टेंस का था, वो भी ठीक ही था, मतलब बहुत ऐसा नहीं था टफ, चार लोग थे और ऐसे टाइप के। तो ये वाले क्वेश्चन आप कर सकते हो। इसमें पाई चार्ट था आई थिंक, क्रिकेट वाला जो था। स्पीड टाइम डिस्टेंस में आई थिंक डेटा दिया था और टेबल था, ठीक से याद नहीं मुझे, बट ये वाला करने लायक था। बाकी अभी SBI PO में जो प्रोबेबिलिटी का दे दिया था तो वो मैंने नहीं किया, तो क्योंकि प्रोबेबिलिटी मैंने बेसिक किया है तो मैं मेंस में अटेम्प्ट क्यों करूँ, वो हो सकता है मैं गलत कर दूँ या मेरे से बने ही नहीं तो टाइम चला जाएगा। तो ये सब आपको सीखना है, आपका स्ट्रेंथ क्या है, ठीक है। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन हुआ। अब स्ट्रैटेजी की अगर मैं बात करूँ तो देखो, अगर आप बिगनर हो तो मैं, आपने पहले अगर स्ट्रैटेजी वीडियोस मेरे देखे हैं तो मैं वही बात वापस से बोलूँगा, अनलेस आपको मॉक्स में 85 या 90 ग्रेटर देन ये परसेंटाइल से अगर आप ऊपर नहीं जा रहे हो तो you can't start mains, you can't start for mains. Mains आप बिल्कुल मत करना, क्योंकि क्या होगा, आप इधर भी मार खाने लगोगे, प्री भी आपका नहीं होगा और मेंस तो फिर कैसे ही होगा, ठीक है। तो आपको पहले प्री का अपना स्ट्रॉन्ग करना है। और ये सच है कि प्री का अगर आपका बहुत अच्छे से हो गया, जैसे कि मेरा तो वैसे ही हुआ, मेरा बहुत अच्छे से प्री का हो गया तो मेंस का समझो 40-50% ऐसे ही समझ में आने लगता है। मेंस टाइम टेकिंग बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, और समझना उसको मुश्किल होता है। ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, टाइम टेकिंग ज़्यादा है, अगर टाइम दे दे तो सब ज़्यादा अटैम्प्ट कर सकते हैं मेंस में, बट वही है कि उतने टाइम में कैसे क्वेश्चंस करे, क्या करे, ठीक है। तो आपको अगर आप बिगनर हो तो पहले आप अपना प्री पे फोकस करो, कॉन्सेप्ट लर्निंग पे फोकस करो एंड प्रैक्टिस पे, स्पीड पे, प्रैक्टिस, स्पीड और एक्यूरेसी, ये आपको फोकस करना है अपना, ये चीज़ आपको बढ़ाना है। प्री का कॉन्सेप्ट हो गया, फिर आप अच्छा नंबर लाने लगोगे मॉक में। मैथ्स का सेक्शनल टॉपिक वाइज ये सब आप दे दो, अगर आपको लगता है आपका हो गया है तो देखो क्या परसेंटाइल आ रहा है, अगर आ रहा है तो आप फिर इंटरमीडिएट और इसमें ये वाले कैटेगरी में चले जाओगे। तो देखिए, अगर आप ऑलरेडी एग्जाम्स दे चुके हो या आपको मॉक्स में काफ़ी अच्छा रहा है तो आप प्री पे ज़्यादा टाइम बहुत ये मत डालो, अब मेंस का आप स्टार्ट कर दो। तो मेंस का स्टार्ट करने के लिए आप एवरी डे कम से कम मेंस का दो डी आई प्रैक्टिस करो। और ये आपको कहाँ से, आपको सोर्सेज में एंड में बताऊंगा वीडियो के। तो आप दो डी आई कम से कम प्रैक्टिस करो, मिसलेनियस वाले कम से कम प्रैक्टिस जितना हो सके करो, क्योंकि मिसलेनियस है जो आपका कट ऑफ भी क्लियर करवा देगा और अच्छे खासे नंबर भी दिलवा देगा। जैसे कि मैं आपको अभी बताऊंगा मिसलेनियस के कैसे क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। सो ये प्रैक्टिस करो, ये प्रैक्टिस करो, और जो मैंने डेटा सफिशिएंसी बोला, data sufficiency, quantity one, quantity two, इसके कम से कम पाँच क्वेश्चंस ईच प्रैक्टिस करो। और ये एवरीडे होना चाहिए। डीआई में टाइम लगेगा क्योंकि डीआई अंडरस्टैंड करना ही मुश्किल होता है कभी-कभी। तो ये आपको हर दिन करना है, ये आप हर दिन करोगे तो इससे आपको पता चलेगा आपका स्ट्रेंथ क्या है। तो ये मिस मत करो, ये एवरीडे करो। और जब आपको लगता है कि आपका पूरा हो चुका है कि हाँ अब दे के देखते तो आप सेक्शनल देना स्टार्ट कर दो। अब आप सेक्शनल किसका दे सकते हो, या तो आप क्लर्क का पूरा मॉक दे दो, या तो आप पीओ मेंस का सेक्शनल दे दो। तो जो भी आपके पास प्लेटफॉर्म होगा उससे आप दे सकते हो। जितना अराउंड सब पे आपको दस दस मॉक्स तो दस दस सेक्शनल तो मिल ही जाएंगे, जो भी आपके पास प्लेटफॉर्म होगा। और फ्री सोर्सेज भी है, बाकी तो आपको यूट्यूब पे भी काफ़ी प्लेलिस्ट मिल जाएंगे, ठीक है। अगर आपको नहीं मिलता है तो आप मेरे ग्रुप Telegram ग्रुप का लिंक डाल दूंगा मैं डिस्क्रिप्शन में, वो ज्वाइन कर लेना और उधर मांग लेना, मैं लिंक खुद ढूंढ के दे दूंगा आपको, ठीक है। मैंने काफ़ी प्रैक्टिस किया है तो मैं जानता हूँ वो अच्छे ही हैं, काफ़ी आपको हेल्प करेगा वो आपके प्रिपरेशन में, ठीक है। तो ये आपको एवरी डे करना है ये चीज़, या आप टॉपिक वाइज टेस्ट दो या आप सेक्शनल दो, आपको प्रैक्टिस लेकिन करना ही है मेंस का, मैथ्स का वो डर हटाना है। और मिसलेनियस पे प्लीज़ फोकस करना, क्योंकि ये नंबर सीरीज़ और ऐसे टाइप के क्वेश्चन होते हैं, क्वाड्रेटिक या number system, H C F, L C M ऐसे टाइप के होते हैं। ये आपको नंबर फ्री का नंबर मतलब दिलवा देगा, बस आपको थोड़ा सा मेहनत करना है। और ये आपका कट ऑफ भी निकलवा देगा सेक्शनल वाला, आपको स्कोर भी मैथ्स में अच्छा दिलवा देगा। बहुत अच्छे से अच्छे लोग मैथ्स में पंद्रह से बीस ही नंबर लेके आ पाते हैं, समझ रहे हो। मैं भी अच्छा, मैंने भी अच्छा किया, मैंने अठारह अटैम्प्ट किया, अठारह मार्क्स का अटैम्प्ट किया था I B P S P O mains में, तेरह मेरे को थर्टीन पॉइंट फाइव या फोर्टीन कुछ आया लगता है। तो एक मेरा डेटा सफिशिएंसी का शायद गलत हो गया होगा, मुझे लग रहा था, तो वही मैं बोल रहा हूँ। लेकिन पेपर का लेवल देखो, अगर पेपर का लेवल पिछले साल जैसा होता तो शायद मैं ट्वेंटी प्लस भी चले जाता। तो आपको ये चीज़ करना है एवरी डे, ठीक है। सो अभी देखो मैं जो मिसलेनियस के बता रहा था क्वेश्चंस, तो मिसलेनियस के देखिए ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। अब जिन्होंने प्रैक्टिस नहीं किया, जो लोग को लग रहा था मेरा प्री क्लियर ही नहीं होगा, तो ये चीज़ तो पहली बात कभी लगनी नहीं चाहिए। ये आपको इसके लिए लग रहा है क्योंकि आप कॉन्फिडेंट नहीं हो, तो आपको प्री का इसी के लिए मैं बोल रहा हूँ कि बहुत अच्छे से फोकस करके फुल कॉन्सेप्ट अच्छा कर लो। तो क्या होता है, वो मेंस बैठते हैं वैसे बच्चे, तो फिर क्या होता है कि ऐसे क्वेश्चन देख के डर जाते हैं, क्योंकि हो सकता है प्रैक्टिस ना किया हो या मॉक में देखा हो बट ध्यान ना दिया हो, छोड़ दिया हो। तो ऐसा छोड़ना नहीं है बिल्कुल, ये एक ये मिसलेनियस के कैटेगरी में ही आता है, ठीक है। और ऐसे दो तीन क्वेश्चन आ जाते हैं, दो मार्क के आ जाएंगे, क्या करोगे आप? आराम से मार्क्स ला सकते हो अगर आपने किया है तो। अभी देखो मैं सॉल्व करके बताता हूँ आपको ये। तो देखो एक नंबर सीरीज़ गिवन है, ठीक है, मतलब ए बी सी डी है, मतलब हमने डेफिनेटली ये वैल्यू पूछा, मतलब ढूंढना है ए बी सी डी। तो A is this, B is ठीक है, ये है, सी ये है, ठीक है। तो नोट ये भी दिया है, ये नोट्स टाइप के दिए हैं। फिर अब देखिए value of x is equal to the H C F of two prime numbers. तो देखो अब ये बहुत सिंपल है, एक्स का जो वैल्यू है वो H C F of two prime numbers. तो देखो कब, किसी भी दो प्राइम नंबर का एच सी एफ क्या होगा, बहुत सिंपल है ये वन, ठीक है। अभी टू या फाइव मान लो, फाइव या इलेवन मान लो। Highest common factor L C M क्या होता है और हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। तो इनका एच सी एफ क्या होगा प्राइम नंबर्स का, वन होगा, वन ही एक कॉमन फैक्टर है दोनों में, ठीक है। तो एक्स का वैल्यू मुझे मिल गया। अब देखिए next condition, and the value of y is equal to the smaller root of the equation, ठीक है। तो ये देखिए थर्टी फाइव मतलब फाइव और सेवन, तो स्मॉलर रूट क्या है फाइव, तो मेरे को पता चल गया वाई फाइव है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं ए का वैल्यू क्या हो जाएगा, x plus y one plus five six, thirty six minus six, a thirty आ गया। अब बी का वैल्यू देख लेते हैं, थ्री एक्स प्लस वाई मतलब थ्री प्लस फाइव मतलब एट बाई टू क्या होगा, ये फोर हो जाएगा, फोर प्लस वन मतलब b is five greater than a, तो बी थर्टी फाइव आ गया। ठीक है, अब सी का वैल्यू देख लेते हैं, five minus x, five minus one four, तो सिक्सटीन हुआ ये, सिक्सटीन ग्रेटर देन बी, तो सी का वैल्यू फिफ्टी वन आ गया। और डी का वैल्यू भी ढूंढ ही लेते हैं, एक्स प्लस थ्री मतलब four square plus ten plus one, तो ये ग्यारह प्लस सोलह सत्ताईस, तो डी सत्ताईस ज़्यादा है सी से, मतलब सेवेंटी एट हो गया, ठीक है। तो अब वैल्यू क्या पूछा है ढूंढ लो, two into thirty five seventy minus fifty one nineteen plus thirty, तो answer, answer will be forty nine. तो देखिए ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, अगर आपको झूठ लग रहा है आप देख लीजिए, ये टाइप के क्वेश्चंस आपको मॉक्स में भी दिखेंगे और एग्जाम में भी आ सकते हैं। Clerk mains, R R B P O mains, S B I P O, I B P S P O mains, किसी में भी आ सकते हैं, ऐसे टाइप के आ रहे हैं आजकल, ठीक है। अब क्या दिया है, if another series follows the same pattern as the given series and the first term of the new series is twenty one, ठीक है, तो पहला ट्वेंटी वन है। तो अब देखिए अब हम लोग को pattern A B C D तो पता चल गया है, सी क्या है फिफ्टी वन, सेवेंटी एट और एक सौ सोलह। तो क्या बोला है, फिफ्थ टर्म हमें ढूँढने बोला है सीरीज़ का, तो ये भी ढूंढ लेंगे हम। ये क्या हुआ, minus six plus five plus twenty seven, ये कितना eighty eight ninety thirty eight. तो मुझे दिख रहा है कि ग्यारह से बढ़ रहा है ये, तो मुझे इतना समझ में आ गया। तो हम क्या करेंगे, इसको पहले माइनस माइनस सिक्स करेंगे तो पंद्रह आ जाएगा। फिर क्या है, प्लस फाइव तो बीस आ जाएगा, माइनस सिक्स प्लस फाइव, ठीक है, तो प्लस सिक्सटीन तो थर्टी सिक्स आ जाएगा, प्लस ट्वेंटी सेवन तो सिक्सटी थ्री आएगा। तो बस ये फिफ्थ टर्म हो गया, ये फिफ्थ टर्म हो गया ना, सेम पैटर्न ही फॉलो करना था हमको, ठीक है। तो ग्यारह का डिफरेंस आना चाहिए, कॉमन डिफरेंस, तो सिक्सटी थ्री आंसर हो गया। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। एक और मिसलेनियस मैं दिखा देता हूँ आपको, ऐसे टाइप के भी आते हैं, यही मैं बोल रहा था। ये देखिए यूनिट डिजिट वाला चीज़, आपको साइक्लिसिटी जो मैं बता रहा था, साइक्लिसिटी का जो मैं कॉन्सेप्ट बता रहा था, यही कॉन्सेप्ट बता रहा था मैं। सो, देखिए अभी क्या है, with one wrong term, series two starts with the wrong term of series one and follows the same pattern of series one, ठीक है। तो एक दूसरा सीरीज है जो इसके रॉन्ग टर्म से स्टार्ट होगा, तो पहले देख लेते हैं इसमें क्या है। एट ट्वेंटी थर्टी टू, डिफरेंस तो नहीं है, बट ये मुझे इंटू टू वाला चीज़ दिख रहा है, तो ये into two plus one into two plus five तो टू, अच्छा मुझे लग रहा है इन दोनों में से कुछ हो सकता है, ये देख लेते हैं। ये क्या होगा, इंटू टू प्लस फोर, ये क्या होगा, इंटू टू प्लस फाइव, तो समझ में आ गया मुझे, ये इंटू टू प्लस थ्री होना चाहिए, तो ये सही है, ये सही है, ये भी सही है, तो इन दोनों में क्या होगा, ये इंटू टू प्लस टू, तो ये थर्टी टू होता, तो ये इंटू टू प्लस थ्री, तो thirty five is the wrong number. तो if third term of series two is equal to N, तो थर्टी फाइव रॉन्ग नंबर मुझे पता चल गया। अब क्या था, wrong term of series one, तो थर्टी फाइव से स्टार्ट होगा, thirty five into two plus one seventy one हो जाएगा, ठीक है, और thirty five into two plus two, seventy one into two plus two क्या होता है, वन फोर्टी फोर। अब मैं आगे का नहीं ढूंढूँगा क्योंकि मुझे इधर दिख रहा है third term of series two is N लिखा है, सो ये एन हो जाएगा, so N is equal to one forty four, ठीक है, एन का वैल्यू मिल गया हमें। Then which of the following statements is और आर करेक्ट, कौन से करेक्ट है ये तीन में से, ठीक है। रॉन्ग टर्म ऑफ सीरीज वन मतलब थर्टी फाइव, यही रॉन्ग है ना, थर्टी फाइव रॉन्ग है, and N are coprime to each other. तो कोप्राइम मतलब क्या होता है, आई होप आपको ये भी पता होना चाहिए, मतलब कोई और फैक्टर नहीं होना चाहिए दोनों में। तो ये मुझे दिख रहा है कि सेवन इंटू फाइव और ये थर्टी सिक्स इंटू फोर होता है, ठीक है, तो बेसिकली सिक्सटीन इंटू नाइन होता है ना, ठीक है। तो मुझे दिख रहा है कि दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो येस दे आर को प्राइम। तो पहला वाला तो सही है, पहला स्टेटमेंट सही है, ठीक है। अभी if one root of the equation is eighteen, एक रूट एटीन है तो value of p will be eight. तो देख लेते हैं, एटीन को आप एक्स में डाल दो तो क्या हो जाएगा, three twenty four minus eighteen p plus n का value one forty four equal to zero. क्या हो जाएगा, eighteen p equal to three twenty four plus one forty क्या होगा, four sixty four, four sixty eight. तो पी का वैल्यू मुझे दिख तो रहा है कि आठ नहीं है, काफ़ी ज़्यादा होगा, ट्वेंटी थर्टी सिक्स सिक्स और ट्वेंटी सिक्स होगा, ठीक है। ये स्टेटमेंट गलत है। Unit digit of nineteen raise to n is nine, तो nineteen raise to one forty four का यूनिट डिजिट बोला है, ठीक है। ये यही मैं बोल रहा हूँ, ये आपको प्रैक्टिस करना चाहिए, ठीक है। ये वाले टाइप के आप प्रैक्टिस करना, क्योंकि ये मॉक्स में भी आपको हमेशा दिखेगा और एग्जाम में भी आ ही जाता है एक ना एक क्वेश्चन। सो अब हमें पता है नाइन का साइक्लिसिटी टू है, ठीक है। हर दो पावर के बाद वापस से रिपीट होने लगता है नंबर्स, मतलब नाइन रेस टू वन का यूनिट डिजिट नाइन है, टू का यूनिट डिजिट वन है, और फिर नाइन अगर मैं क्यूब करने जाऊँगा तो वापस नाइन आ जाएगा। तो हर दो के बाद रिपीट होना चालू हो जाता है, तो साइक्लिसिटी टू है। तो ये जो नंबर है अब जो इधर है ये टू से डिवाइड होता है, ठीक है। इसको मैं two raise to seven seventy two into two ऐसे लिख सकता हूँ, ठीक है। तो ये टू से डिवाइड होता है तो रिमाइंडर ज़ीरो आ जाएगा, मतलब साइक्लिसिटी, अ, इसका टू है। अगर रिमाइंडर ज़ीरो आया तो जो भी साइक्लिसिटी है उसी का पावर देखना है हमें। तो टू का पा-, टू पावर जब होता है तो यूनिट डिजिट हमेशा वन होता है, तो ये थर्ड वाला भी गलत है। तो यूनिट डिजिट जो है वो एक्चुअली वन होना चाहिए था, ठीक है, क्योंकि साइक्लिसिटी टू है और टू का मैं देख सकता हूँ कि यूनिट वन होता है, ठीक है। सो ये एक मिसलेनियस था। आई होप आप इससे आपको आइडिया लगेगा कि ऐसे क्वेश्चन आते हैं। और ये आपको इस बार I B P S P O mains में मैंने यही मुझे समझ में नहीं आया कि कैसे लोग एक क्वेश्चन भी सॉल्व नहीं कर पा रहे थे मैथ्स में, जबकि ऐसे क्वाड्रेटिक वाले क्वेश्चन थे पेपर में। तो यही सब आपको ऐसे क्वेश्चन करने हैं मिसलेनियस के, मैं इसके लिए बोल रहा हूँ। डी आई हो सकता है आप नहीं कर पाओ या कर पाओ, बट ये वाले क्वेश्चन बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। सो सोर्सेज की अब अगर मैं बात करूँ तो यूट्यूब पे बहुत अच्छे प्लेलिस्ट आपको मेंस के मिलेंगे। करियर डिफाइनर का है, अ, Kaushik sir का, इनका काफ़ी अच्छा प्लेलिस्ट है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा सब, तो आप जाके देख सकते हो। बाकी भी आपको कुछ ऐसा लगता है कि यूट्यूब पे नहीं मिल रहा है तो मुझे पूछना, मैं आपको ढूंढ के दे दूंगा, ग्रुप पे बता देना मुझे, Telegram ग्रुप का भी लिंक डाल दूंगा। फिर आशीष अरोड़ा सर है, उनका स्टडीफाइड ये तो सब जानते होंगे आप, और उनका ये वाला एक अभी यूट्यूब पे सीरीज़ चल रहा है तो ये आप प्रैक्टिस बिल्कुल करो, ठीक है, मेंस फ्रॉम बेसिक्स वाला। फिर एक अरुण सर करके आप इनका भी देख सकते हो, इनका भी काफ़ी अच्छा है। तो आपको कंटेंट का कमी बिल्कुल नहीं है। आपको तो इनके एक्चुअली चैनल पे, इनके भी Telegram चैनल पे काफ़ी पीडीएफ्स भी मिल जाएंगे, इन दोनों के पीडीएफ्स मिल जाएंगे चैनल पे, तो आप उधर से भी कर सकते हो। Ashish sir का तो काफ़ी ज़्यादा ही है। बाकी मैंने आपको गाइडली का जो है इसका लाइव प्रैक्टिस क्विज दे के दिखाया है, तो आप उधर से देख सकते हो। उधर बहुत सारा कंटेंट है, फ्री टेस्ट है, तो आप इधर से टेस्ट दे सकते हो, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ अभी। और या तो आपके पास अगर बंडल पीडीएफ है तो आप बंडल पीडीएफ को टेस्ट फॉर्मेट या पीडीएफ फॉर्मेट में सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। ये भी है आपके पास एक ऑप्शन, अगर आपके पास है तो। और बाकी तो आपको ये सब आपका प्रैक्टिस हो जाए, प्रैक्टिस जब आपका पूरा हो जाए तब आपको सेक्शनल्स लगाने और फिर आपको मॉक्स पे जाना है, ठीक है। और 60 में देखो टारगेट 50-60 तो लाना नहीं है, क्योंकि आपको पता है कट ऑफ ही एटीज़ में रहता है। इस बार तो कट ऑफ 71 था जनरल का, तो आपको पता है आपको इतना नहीं लाना है, बिना उतना लाए हुए भी आप एग्ज़ाम निकाल सकते हो, ठीक है। इनफैक्ट इस बार अगर आप देखोगे तो लोगों ने पॉइंट फाइव वन मार्क बस ऊपर लाया था मेंस में, बट उनका फाइनल सिलेक्शन हो गया बिकॉज इंटरव्यू में बहुत अच्छा किया। बट वो बात की बात है, मैं तो कहूँगा वो काफ़ी लक पे बेस्ड होता है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा किसको किस दिन कितना दे दे पता नहीं इंटरव्यू में। तो आपको मेंस पे काफ़ी अच्छे से ध्यान देना है और मेंस में ही ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई करना है अच्छा करने का, ठीक है। सो ये सोर्सेज हुए, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। सो देखिए, आप स्टडी मटेरियल्स पर जाइएगा गाइडली के वेबसाइट पर जाने के बाद, गाइडली के वेबसाइट पे स्टडी मटेरियल्स में ये प्रैक्टिस क्विज पे क्लिक करना है आपको, ठीक है। उसके बाद आप Quants पे या जो भी आपको ऑल ये सब देखिए इतना ऑप्शन है, तो इसमें आप देखिएगा तो इतना सारा, इतना सारा टेस्ट का फॉर्मेट है, ये देखिए काफ़ी ज़्यादा है। आपको मेंस के भी मिल जाएंगे, वही है थोड़ा आपको ढूंढना पड़ेगा। अभी ये देखिए ये फाइनल बूस्टर मेंस का इधर है, ठीक है। अब नीचे भी आपको दिखेंगे काफ़ी मेंस के, ये देखिए S B I clerk mains इधर भी है। तो मैंने इसमें देखा है कि S B I P O mains, I B P S P O mains के भी आपको सेक्शनल भी मिल जाएंगे और इनका जो एक्चुअली बंडल पी डी एफ के कुछ हैं वो भी इसमें है आपको प्रैक्टिस के लिए। तो आप बिल्कुल इधर भी आके रेफ़र कर सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो अपने क्विजेस। मैं आपको अब, अ, यूट्यूब दिखा देता हूँ, यूट्यूब के कुछ प्लेलिस्ट जिसका मैं लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। सो, एक तो ये हुआ, ये कौशिक मोहंती सर का जो मैं बोल रहा था, ये आपको काफ़ी सारा मिल जाएगा इसमें, ठीक है। ये एक है, फिर एक Ashish sir का ये, हाँ, ये Ashish sir का है, तो ये भी काफ़ी अच्छा है, आप ये इधर से भी कर सकते हो, ठीक है, इधर भी आपको मिल जाएगा। तो इसमें टॉपिक वाइज ये सब डेटा इंटरप्रिटेशन अरिथमेटिक वाले भी करवाए हैं सर ने और Kaushik sir ने भी करवाए हैं, तो आप इधर देख सकते हो, लिंक मैं डाल दूंगा। So this is it from my side. अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ लेना, Telegram ग्रुप पे ज्वाइन कर लेना। अगर आपको कुछ यूट्यूब का प्लेलिस्ट नहीं मिल रहा है या आपको कोई स्पेसिफिक प्लेलिस्ट या कुछ ढूंढना है तो मुझे बोलना, मैं ढूंढ के आपको दे दूंगा जब भी टाइम मिलेगा मुझे। एंड अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना मेरा channel, so that you don't miss out on any update and any such strategies, and keep preparing consistently. Thank you.